नमस्कार and welcome to TechAffairs. मैं हूं सूरज और आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे, अभी रिसेंटली रिसर्चर्स की एक टीम ने एक नई डायनासोर की प्रजाति की खोज की है जिसका नाम है Issi saaneq. तो इस लेक्चर में हम इसी के बारे में बात करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात कर लेते हैं अभी जो न्यूज़ थी इसके बारे में। तो देखिए, अभी रिसेंटली रिसर्चर्स ने एक 214 मिलियन पूर्व वर्ष पूर्व, जो कि एक ट्राइसिक युग से संबंधित है, Greenland पर निवास करने वाली डायनासोर की एक प्रजाति की खोज की है। तो देखिए, इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में मैं आपको बताता हूँ। करीब वर्ष 1994 में हार्वर्ड विश्वविद्यालय के जीवाश्म वैज्ञानिकों ने पूर्वी Greenland में खुदाई के दौरान दो अच्छी तरह से संरक्षित डायनासोर खोपड़ी का पता लगाया था और नमूनों में से एक मूल रूप से प्लेटोसॉरस प्रजाति से संबंधित माना जाता है, जो कि जर्मनी, फ्रांस और स्विट्जरलैंड में पाया जाने वाला एक प्रसिद्ध लंबी गर्दन वाला डायनासोर था। रिसर्चर्स ने निर्धारित किया है कि यह एक नई प्रजाति है जिसे Issi saaneq नाम दिया गया है। इसके बारे में देखिए, यह एक मध्यम आकार का लंबी गर्दन वाला डायनासोर है। सॉरोपोड्स का पूर्ववर्ती था, जो अब तक का सबसे बड़ा भूमि पर पाया जाने वाला यह जानवर है। Issi saaneq अब तक खोजे गए अन्य सभी सॉरोपोडोमॉर्फ से अलग है, लेकिन ब्राज़ील में पाए जाने वाले डायनासोर से इनमें कुछ समानताएं पाई जाती हैं, जैसे मैक्रोकोलम और उनायसॉरस, जो लगभग 15 मिलियन वर्ष पुराने हैं और यह उत्तर दिशा में 40 डिग्री से अधिक ऊंचाई पर पाया जाने वाला सैरोपोडोमॉर्फ था। Greenland की Inuit भाषा में नए डायनासोर का नाम का अर्थ है ColdBone. Inuit भाषा जो एस्किमो भाषाओं का नॉर्थ ईस्टर्न डिवीज़न है, यह भाषा उत्तरी अलास्का, कनाडा और Greenland में बोली जाती है। देखिए, ये जो अभी रिसेंटली खोज हुई है, इसका क्या, इसकी सिग्निफिकेंस क्या है, तो इसे समझ लेते हैं। देखिए, जो नई प्रजाति पृथ्वी के इतिहास में एक महत्वपूर्ण समय के दौरान रहती थी, यह रिसर्चर्स को उस समय के अनुसार जलवायु परिवर्तन को समझने में भी मदद करेगा। स्पेशली Greenland के लिए यह एक अद्वितीय नई प्रजाति महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये रिसर्चर्स को पूर्व ट्राइसिक डायनासोर की पहुंच के बारे में, साथ ही साथ सॉरोपोड्स कैसे विकसित हुआ इसके बारे में अधिक समझने में मदद करेगा। Issi saaneq की खोज प्लेटोसॉरिड सॉरोपोडोमॉर्फ के विकास के बारे में ज्ञान को व्यापक बनाएगी। सो I hope मैंने जितनी चीज़ें आपको बताई हैं आपको समझ में आई होंगी, स्पेशली इस रिसर्च के बारे में जो अभी नए डायनासोर की प्रजाति की खोज हुई है। तो अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए, डिस्क्रिप्शन में जाइए, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। और अगर आप अभी, अभी तक आप मुझसे कनेक्ट नहीं किए हैं मेरे सोशल मीडिया हैंडल पर, तो अभी कनेक्ट कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर आपको इसी तरीके की डेली बेसिस पर मैं science एंड टेक की अपडेट प्रोवाइड करता रहता हूँ। लिंक आपको सभी के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो सो मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you for watching this, have a great day.